Rajya Sabha सांसद और आम आदमी पार्टी की नेता swati maliwal के साथ सीएम आवास पर हुई मारपीट मामले में अब पुलिस की कार्रवाई तेज हो गई है। swati maliwal ने vibhav kumar पर मारपीट और अभद्रता करने के आरोप लगाए हैं। मालीवाल की शिकायत पर दिल्ली पुलिस हरकत में आ गई है। हालांकि एफ I R दर्ज होने के बाद भी कुछ समय तक vibhav kumar का पता नहीं चला। उधर राष्ट्रीय महिला आयोग ने भी vibhav kumar को तलब किया है। तेरह मई को swati maliwal ने दिल्ली पुलिस को फोन करके यह बताया था कि सीएम हाउस में उनके साथ vibhav kumar ने मारपीट की थी। तीन दिनों तक मालीवाल इस मामले पर चुप रहीं, लेकिन गुरुवार को उन्होंने दिल्ली पुलिस से इसकी शिकायत की। तब दिल्ली पुलिस की एक टीम swati maliwal के घर उनका बयान दर्ज करने पहुंची। वहीं मालीवाल ने एक ट्वीट करके भी अपने दिल का हाल सुनाया। उसके बाद गुरुवार देर रात दिल्ली पुलिस ने एफ I R दर्ज की। इसमें दिल्ली के सीएम Arvind kejriwal के निजी सचिव vibhav kumar का नाम है। समझा जा रहा है कि चौतरफा दबाव के बाद swati maliwal vibhav kumar के खिलाफ एफ I R दर्ज कराने को राजी हुई हैं। एफ I R में swati maliwal ने कहा है, जब मैं मुख्यमंत्री आवास के ड्राइंग रूम में इंतजार कर रही थी तो उनके निजी सचिव vibhav kumar आए और बिना उकसावे के उन्होंने मुझे थप्पड़ मारा और मेरे पेट पर मुक्के भी मारे। विभव मुझे गालियां दे रहे थे और पीट रहे थे। मैं चिल्ला रही थी, रुक जाने की विनती कर रही थी, लेकिन वे नहीं रुके। स्वाति की शिकायत के मुताबिक विभव ने उनके चेहरे, छाती, पेट और शरीर के निचले हिस्से पर वार किया। वहीं अब vibhav kumar पर दर्ज हुए मामले को लेकर बीजेपी ने आप पर जोरदार हमला बोला है।
देखिए, जब कोई भी महिला के प्रति अत्याचार हो, मॉलेस्टेशन हो, शोषण हो, तो सबसे पहले एफ I R दर्ज करना बहुत जरूरी है। हम जानते हैं कि swati maliwal delhi women's commission की अध्यक्षा भी रह चुकी है, राज्यसभा की सांसद है और उनके ही पार्टी में उनका ये हाल है, तो सुरक्षा को लेके एक बहुत बड़ा सवाल, प्रश्न चिन्ह उठता है। हम मांगते हैं और हमारी मांग है कि सच्चाई सबके सामने आए और आम आदमी पार्टी उनके जो लोगों के प्रति कार्रवाई भी करे, क्योंकि ये एक गंभीर मामला है। आज swati maliwal है, कल कोई आम नागरिका भी हो सकती है दिल्ली में या कोई अन्य प्रदेश में। तो आम आदमी पार्टी बड़ी बातें न करे, सुरक्षा को लेके पहले तहकीकात कीजिए।
वहीं गुरुवार देर रात करीब ग्यारह बजे दिल्ली पुलिस swati maliwal को लेकर एम्स पहुंची। swati maliwal के vibhav kumar पर मारपीट के आरोप लगाने के बाद भी आम आदमी पार्टी ने उन पर कोई एक्शन नहीं लिया। लेकिन इससे पहले चौदह मई को sanjay singh ने कबूल किया कि मुख्यमंत्री आवास पर swati maliwal के साथ अभद्रता हुई है। हालांकि उन्होंने मारपीट का जिक्र नहीं किया, लेकिन इतना कहा कि सीएम ने इस घटना को गंभीरता से लिया है और vibhav kumar पर एक्शन लिया जाएगा। हालांकि इसके बाद भी vibhav kumar इंडिया ब्लॉक की press conference में शामिल होने के लिए kejriwal और sanjay singh के साथ गुरुवार सुबह दिल्ली पहुंच गए। विभव को लखनऊ एयरपोर्ट पर kejriwal के साथ देखा गया था, जिसके बाद मीडिया ने swati maliwal केस को लेकर उनसे सवाल किए तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। हालांकि अब vibhav kumar के खिलाफ एफ I R दर्ज होने के बाद उनकी मुश्किलें बढ़ गई हैं। Times now Navbharat digital की रिपोर्ट।